हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है मेरी यूटूब चैनल में आज हम एक्सल के सेकेंड पार्ट में सीखेंगे कि अटेंडंस जो होती है उनको फॉर्मेटिंग कैसे की जाती है और उसमें कुछ फॉर्मॉला होता है वो कैसे लगाया जाता है और कौनसा कौनसा फॉर्मॉला लगता है जो दोस्तों इसको स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमें उपर हेडिंग डालनी होती है तो हमारी जो हेडिंग है इस पर डाल देते हैं डेली अटेंडेंस उसके नीचे हमें क्या-क्या चीजों की जुरूर्थ पड़ेगी सबसे पहले सीरियल नंबर हमारा आएगा फिर हमारा इंप्लोई आईडी है कोई तो इंप्लोई आईडी आएगा उसके बाद इंप्लोई का नेम आएगा उसके बाद में फादर नेम आएगा इसमें आपको क्या डालना है कि उसका आप डेट ओफ जोइनिंग डाल सकते हैं इसको मैं दी ओ तो जे कर देता हूं इसमें और भी काफी चीज़े हैं जो रख सकते हैं बट जनरली यह चीज़ें काफी रहती हैं इस पर डबल क्लिक करेंगे तो यह अपने आप उस फॉमेटिंग को ले लेगा इसके बाद में क्या आ जाती हैं इसके बाद में यहां पर डे जाएंगे डेट कौनशी कौनशी हैं वन टू और जैसा है मैंने आपको बताया था इन दोनों को हम सेलेक्ट करेंगे और आगे तक इसको ड्रैक कर देंगे खीच देंगे तो यह आगे अपने आप ऐसे चला जाएगा हम हमारा 31 अम तक ले लेते हैं क्योंकि मैक्सिमम मंत हमारा 31 तक होता है हम तोड़ा सा इसमें फॉर्मेटिंग कर लेते हैं उपर वाली लाइन को हम सेलेक्ट कर लेंगे रै्ट क्लिक दबा गे आद तक अब्शेलेक्ट कर लिया है क्या है क्योंकि जो हमारा डेली आटेंडेंस है वह हमारा सेंटर में आना चाहिए और पूरी लाइन निमार्ज हो जाए इसमें यह मज़ हो गया है अब हम देख पा रहे हैं जो यह वाला कोल्म है यह थोड़ा सा बड़ा है हमें एक ही करके हम ऐसे करते हैं तो सब एक बराबर के नहीं हो पाएंगे और टाइम भी बहुत ज्यादा लगेगा तो इसलिए उपर से अप एरो लगा करके यहां तक सेलेक्ट करेंगे और जितना हमें रखना है सारे कोल्म एक साइज की हो जाएंगे यह वाला है इसको हम थोड़ा बड़ा कर देते हैं और साथ में ही नीचे वाले को भी सेलेक्ट करके इसको बॉल्ड कर देते हैं अभी सेरियल अंबर में हमारा रहेगा वन टू थ्री इसमें जितनी हमारी इंप्लोई रहेंगे हम इतना इसमें इसको काउंट कर देंगे और हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं इसको सेलेक्ट करके इसी तक ड्रैक कर लेते हैं इंप्लोई आइडी में जो इंप्लोई आइडी रहेगा वह हम डाल सकते हैं इसमें एक और इंपोर्टन्ट चीज है जो हम भूल गए हैं वह है देजिगनेशन तो हम हमें वो डेजिगनेशन यहां पर चाहिए है हम रो में एक रो इंसर्ट करेंगे और यह इंसर्ट हो गया है मैं दुबारा बता देता हूं इसको कैसे करना है आपको जहां पर वो इंसर्ट करना है आपको इससे पहले इंसर्ट करना है तो आपको यहां पर ऐसे एरो करके राइट क्लिक करना पड़ेगा और इंसर्ट करना पड़ेगा और यहां पर आप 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 डेजिगनेशन उनका यहां पर डेजिगनेशन हाजाएगा तो इसमें आप अपनी रिक्वार्मेंट के कोडिंग सब का डाटा डाल सकते हैं और लड़ी आई है और सम डाटा ज्यादा से मैंना लगे इसलिए मैं यह डाटा कोपी कर लेता हूँ यहां से कंट्रोल सी से कोपी होता है और मैं यहां पर क्लिक करके मेरे पास इंपलो आइडिया भी नहीं है कंट्रोल वी प्रेस कर देंगे तो यह डाटा इसके अंदर आ जाएगा यहां पर डबल स्लिक करेंगे अपने रिक्वार्मेंट के कोरोडिंग चोड़े हो जाएंगे यहां पर भी अभी क्या करना है हमें पूरी सीट को सेलेक्ट करना है हमारे लास्ट देज तक हम इसको बिल्कुल उपर से स्टार्ट करेंगे और आप इसको शेफ्ट दवा कर एरो से भी उपर नीचे स्लेक्ट कर सकते हैं और नॉर्मली भी स्लेक्ट कर सकते हैं अभी जो बॉर्डर होता है बॉर्डर पाले इस पर क्लिक करके और बॉर्डर पर क्लिक करेंगे यह अब पुरा लाइनिंग आ गया है हम अपने कोलम्स को थोड़ा सेट कर लेते हैं और यहां पर हमें क्या पूट करना होता है कि जो हम अपसेंट है तो हम ए मार करते हैं परजेंट है तो हम पी मार करते हैं तो हम जो सबसे पहले हैं इनको पी मार कर देते हैं यहां पर यह अपसेंट है तो हम ए मार कर देते हैं फिर यह कंटिन्यू परजेंट हैं फिर यहां पर यहां पर उनका weekly off है तो इसको मैं डबलू उसे मार्क कर देता हूँ फिर वो यहां पर present है यहां पर उननों ने leave ले लिया है फिर यहां पर present फिर weekly off आगया है उनका फिर present है यहां पर क्या हुआ कि उसने अपना डबल डूटी किया है तो मैंज में डबल पी मार्क कर देता हूँ तो यह मेरा पूरा बन गया है format तो इसी के according आप पूरी seat को fill कर सकते हैं तो यहां पर मैं आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ कि इसको कैसे कैसे करना है तो सबसे पहले हमें यह देखना है कि टोटल डेज प्रजेंट है वह कितना है यहां पर हम टोटल पी है वह हम काउंट कर रहे हैं इसके लिए फॉर्मूला होता है जैसा कि मैंने अपनी रोस्टर वाली वीडियो में बताया था काउंट इफ तो हम यहां पर काउंट इफ फॉर्मूला लगाएंगे वह कैसे लगता है बराबर से मैंने इसको स्टार्ट किया यू एंटी इफ ब्रैकेट को स्टार्ट करते हैं हमें एरिया सेलेक्ट करना है हम यहां से लेकरके यहां तक काउंट करना है हम कोमा लगाएंगे दबल कॉमा उपर की दरफ लगाएंगे, फिर क्या काउंट करना है, पी काउंट करना है, और कॉमा बंद कर देंगे, ब्रैकेट को भी बंद कर देंगे, और इंटर कर देंगे, तो यहां से यहां तक 26 पी है, चलो इसको काउंट कर लेते हैं, यह सही बता रहा है, यह गलत बत तारह है वन एक दो तीन चार पांच छे साथ यह डबल पी है इसको हम काउंट नहीं करेंगे आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोज़ा पंद्रे सोले सतरे ठारे उनिस बीस 21, 23, 24, 25, 26 तो जो हमारा यह फॉर्मूला है यह बिल्कुल सही है अभी हमें इसको weekly of count कर लेते हैं या ot count कर लेते हैं कि कितने दिन इसने ot किया है तो यहां पर हम क्लिक करेंगे हम फिर वही count if फर्मूला लगाएंगे ओ, यू, इन, टी, इफ, रैकेट को स्टार्ट करेंगे range को select करेंगे कहां से कहां तक हमें यह चाहिए है कॉमा लगाएंगे उपर वाला double कॉमा लगाएंगे फिर हमें double P count करना है double P हो लिख देंगे double P 1 है अभी आप देख पाएंगे तो जो इसका over time है वो अभी single ही count हुआ है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा यह वाले kolum है इसमें एक formula और add करना पड़ेगा उसके लिए आप क्या करेंगे जो उपर रहेगा इसमें आप select कर लेंगे आप प्लस का निशान दबाएंगे और जो formula आपने लगाया है उसको repeat करेंगे count if आप bracket start करेंगे दुबारा से जो range है उसको select करेंगे दबल कुमा लगेगा फिर यहां पर डबल पी हमें मार्क करना है और ब्रैकेट को बंद कर देंगे और इंटर करेंगे तो अभी आप count करेंगे यह तो हम count कर चुकी थे 26 था और दो over time यहां पर किया है तो यह 28 हो जाता है और जो हमारा यहां पर total आ रहा है वो भी 28 हो जाता है इसके अलावा आप इधर अपना weekly off को count करना चाहते हैं तो उसका भी वही formula है फिर से हम count if लगाते हैं हम अपनी range को select करते हैं weekly off आपको अपने जो लिखा होगा आपको उसी position में लिखना है अगर यह small या caps है तो उससे कुछ फरक नहीं पड़ेगा तो weekly off अभी तेख लेते हैं इसके दो weekly off है तो इसी तरह हम इसमें सारी चीजें लगा सकते हैं तो लीव को भी count करना चाहते हैं आप लीव भी count कर सकते हैं absent भी count कर सकते हैं total अभी हम यहां पर leave count कर लेते हैं green select कर लेते हैं कुछ गड़ बढ़ है यहां पर देख लेते हैं क्या है आपके हमने यहां पर double कुम है वह नहीं लगाया है इसलिए सब गड़ बढ़ होगी है leave count होगी है यहां पर हम total paid count कर लेते हैं इसको कितना paid करना है तो इसके लिए हमें क्या करना है हमें इसको plus overtime को भी हमें plus करना है और इसको भी plus करना है bracket बंद कर देंगे कुछ 29 हो जाता है तो formula अगर नीचे आपके लोग रहेंगे जो भी रहेगा आप पूरी line को select करके आप नीचे तक direct कर देंगे तो यह formula आपका नीचे तक copy हो जाएगा इसको check करने के लिए मैं आपको दिखा देता हूं पहले हमारा P है तो मैं जैसे यहां पर P लिखता हूं अपने आप ही P count कर ले रहा है जो मैं weekly off count कर देता हूं तो weekly off वाले column में यहां पर आ गया है I hope आपको इस वीडियो पसंद आया होगा मैं इसमें थोड़ा ओर updated मैं आपको next वीडियो में दिखाऊंगा अगर आपको पसंद आए इसको like किजिए share किजिए और bell icon को जुरूर दबाएगा क्योंकि नई वीडियो आएंगी तो notification उसी की दुवारा आपके पास आएगा Thank you दोस्तो दोस्तो